अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Zayka India. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं लाल मिर्च का नींबू वाला चटपटा और मज़ेदार अचार। इस लाल मिर्च के भरवा अचार को बनाकर आप लंबे टाइम तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये हमने एक किलो मोटी वाली लाल मिर्च ली है। इन्हें अच्छे से वॉश करने के बाद छलनी में रख दिया था। अब इन मिर्चों पर जो पानी है उन्हें हम कॉटन के कपड़े से अच्छे से पोंछ लेंगे और इन मिर्चों को एक ट्रे या थाली में फैलाकर रखते जाएँगे। ये लाल मिर्च सिर्फ सर्दियों के मौसम में ही आती हैं, आजकल सीज़न है इनका, ये मार्केट में आसानी से मिल जाएँगी। आप इस वक्त ही इन मिर्चों का अचार बनाकर पूरे साल भर तक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। और ये देखिए, ये मिर्च थोड़ी सी ख़राब है, इसे हम अलग कर देंगे, इसे हम अचार बनाने में यूज़ नहीं करेंगे। ये देखिए, ये भी थोड़ी सी गली हुई है, इसे भी हम हटा देंगे। हमें मिर्चों का पानी भी साफ़ करते जाना है और साथ-साथ मिर्चों को अच्छे से चेक भी करते जाना है कि कहीं कोई मिर्च गली हुई या ख़राब तो नहीं है। ये मिर्च भी नीचे से थोड़ी सी ख़राब है, इसे भी हम हटा देंगे। ये इस मिर्च पर भी थोड़ा सा निशान है, इसे भी हम हटा देंगे। तो ये हमने सभी मिर्चें साफ़ करके रख ली हैं। अब इन्हें दो से तीन घंटे धूप में रखकर सुखा लेंगे ताकि इनमें जो भी नमी हो वो सब निकल जाए। और ये देखिए, ये पांच मिर्च ख़राब हैं, इन्हें हम अचार में यूज़ नहीं करेंगे, इसकी वजह से सारा अचार ख़राब हो सकता है। लेकिन हम इन मिर्चों का गला हुआ पार्ट निकाल देंगे और इनको हम चटनी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। जब तक मिर्चें सूख रही हैं तब तक हम अचार का मसाला तैयार कर लेंगे। ये हमने दो टेबल स्पून यानी 25 ग्राम ज़ीरा लिया है। साबुत सूखा धनिया लिया है 50 ग्राम। अजवाइन ली है चार टेबल स्पून, वज़न में है 40 ग्राम। काली मिर्च ली है दो टेबल स्पून। सौंफ ली है हमने पिछहत्तर ग्राम। राई है 50 ग्राम यानी चार टेबल स्पून। ये पीली सरसों भी हमने चार टेबल स्पून ली है, वज़न में 50 ग्राम है। 10 ग्राम यानी एक टेबल स्पून हींग ली है। 50 ग्राम मेथी दाना यानी साबुत मेथी ली है।
हल्दी पाउडर चार tbsp लिया है। कलौंजी ली है दो tbsp, वज़न में बीस ग्राम। काला नमक पचास ग्राम है और सफ़ेद नमक भी हमने पचास ग्राम लिया है। बाकी आप अपने टेस्ट के मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं। अमचूर पाउडर हमने लिया है पचास ग्राम और ये दो नींबू हैं, इनका रस डालेंगे। और ये हमने तीन कप यानी साढ़े सात सौ ग्राम सरसों का तेल लिया है। अब एक कढ़ाई में हम कुछ साबुत मसालों को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। सबसे पहले हम धनिए को कढ़ाई में डालकर एक मिनट तक रोस्ट करेंगे। धीमी आंच पर ही इन्हें भूनना है, तेज़ आंच पर मसाले जल सकते हैं। धीमी आंच पर हमने धनिए को एक मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें सौंफ डाल देंगे। साथ साथ ही हम इसमें मेथी दाना और जीरा भी डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करते हुए इन्हें रोस्ट करेंगे। अब हम इसमें अजवाइन और काली मिर्च भी डाल देंगे। अब इन सभी मसालों को नमी निकलने तक हल्का हल्का सा भून लेंगे। दो से तीन मिनट हो गए हैं मसालों को भूनते हुए। मसालों में से चटखने की आवाज़ भी आने लगी है और आप देख सकते हैं इनका कलर भी काफ़ी चेंज हो गया है और इनमें से भुनने की खुशबू भी आने लगी है। अब ये मसाले अच्छे से भुन गए हैं। इस वक्त हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इन मसालों को कढ़ाई में से निकालकर एक प्लेट में रख देंगे। अब अच्छे से फैलाकर मसालों को रख देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाएं। उसके बाद हम इन्हें पीस लेंगे। अभी हम इन्हें एक साइड में रख देंगे और अब इसी कढ़ाई में हम सरसों के तेल को अच्छे से धुआं निकलने तक गर्म कर लेंगे। थोड़ी ही देर में देखिए सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें से धुआं निकलने लगा है। अब हम फ्लेम को बंद करके इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और अब आ जाते हैं रोस्टेड मसालों की तरफ। तो ये मसाले भी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब हम इन्हें पीस लेंगे। एक मिक्सर जार लेंगे। पहले हम इसमें ये राई और पीली सरसों को बहुत हल्का सा पीस लेंगे। इसे एकदम मोटा मोटा पीसना है। बस दो से तीन सेकंड के लिए हमने मिक्सी के बटन को दबाया था तो देखिए एकदम मोटी मोटी राई और सरसों पीस गई है। बहुत ज़्यादा बारीक पीसने की ज़रूरत नहीं होती है इसे। अब हम इसे भी एक बाउल में निकाल कर रख लेंगे।
और अभी इसी जार में हम ये धनिया, सौंफ, मेथी, जीरा, काली मिर्च जो हमने ड्राई रोस्ट करके मसाले रखे थे वो इसी जार में डाल के दरदरे पीस लेंगे। तो ये देखिए, ये मसाला भी पीस गया है। अब इस मसाले को हम एक बड़े बर्तन में निकाल कर रख लेंगे, क्योंकि बाद में इसी में हम बाकी के पिसे मसाले और नींबू का रस और तेल डालकर मिक्स करेंगे। अब इस मसाले को हम एक साइड में रख देंगे और अब आ जाते हैं लाल मिर्चों की तरफ। इन्हें हमने दो से तीन घंटे तक धूप में सुखा लिया है। अब इनमें नमी बिल्कुल भी नहीं है। ये अचार बनाने के लिए रेडी है, अच्छे से सूख गई हैं। अब हमें इन मिर्चों में मसाला भरना है, तो उसके लिए इनके अंदर जो बीज हैं पहले वो निकालने हैं। तो सबसे पहले हम मिर्चों को डंठल से थोड़ा सा नीचे से काट लेंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब बहुत सावधानी से चाकू की मदद से ये जो मिर्च के अंदर बीज वाला हिस्सा है इसे काट कर निकाल देंगे। ये देखिए, इस तरह से ये बीज वाला हिस्सा निकलने पर मिर्च अंदर से खाली हो गई है। अब इसी तरह से हम दूसरी मिर्च के बीज भी आपको निकाल कर दिखाते हैं। ये देखिए, ये भी काफ़ी आसानी से निकल गए हैं। बस टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगता है सभी मिर्चों के बीज निकालने में, लेकिन मुश्किल नहीं है, आप आसानी से निकाल सकते हैं। अब इसी तरह से हम सभी मिर्चों के बीज निकाल कर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, हमने सभी मिर्चों के बीज निकाल लिए हैं। अब ये मिर्चें मसाला भरने के लिए रेडी हो चुकी हैं। और अब ये जो मिर्चों के बीज हैं इन्हें भी हम यूज़ करेंगे। इनमें से हम बीज निकाल लेंगे और ये जो पल्प है ये हटा देंगे। आप चाहें तो इनका पल्प भी यूज़ कर सकते हैं। ये सभी बीज हम मसाले में यूज़ कर लेंगे। अब ये जो मसाला हमने पीस कर रखा था इसमें हम बाकी के मसाले भी मिला लेंगे। ये राई और सरसों है, ये डाल देंगे। कलौंजी और हींग डाल देंगे। ये हल्दी पाउडर है, ये डाल देंगे। ये अमचूर पाउडर है। ये देखिए, अमचूर पाउडर में बहुत सारे लम्स हैं। इनको निकालने के लिए हम इस पाउडर को एक बार मिक्सी में चला देंगे तो ये लम्स निकल जाएंगे। ये देखिए, एकदम फाइन पाउडर बन गया है। ये हम इसमें डाल देंगे। अब ये काला नमक और सफ़ेद नमक भी डाल देंगे।
और ये जो नींबू हमने लिए थे उनका रस है, ये भी डाल देंगे। अब हमें मसाले को मिक्स करना है तो हम इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे ताकि मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। अब चम्मच से चलाते हुए मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर हमें तेल की ज़रूरत होगी तो हम थोड़ा सा तेल और डालेंगे। थोड़ा सा तेल और डाल लिया है हमने और चम्मच चलाकर अच्छे से मसाले को मिक्स करते जाएँगे। थोड़ा सा तेल हमने और डाल लिया है ताकि मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। अब ये जो मिर्च के बीज हमने निकाल कर रखे थे, ये भी हम डालकर मसाले में मिक्स कर लेंगे। मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है, अब हम इन्हें मिर्चों में भर सकते हैं। इस वक्त आप चाहें तो मसाले में नमक चेक कर सकते हैं। अभी देखिए थोड़ा सा मसाला लेंगे और अच्छी तरह से उंगली से दबा दबा कर हम मिर्च के अंदर मसाला भर लेंगे। अच्छी तरह से दबा दबा कर मसाले को भरना है। ये देखिए मिर्च में मसाला अच्छी तरह से भर गया है। इसी तरह से हम सभी मिर्चों में मसाला अच्छी तरह से दबा दबा कर भर लेंगे।
तो ये देखिए, हमने सभी मिर्चों में मसाला अच्छे से भर लिया है और ये हमारा मसाला भी फिनिश हो गया है। ये एक किलो मिर्च के लिए मसाला एकदम परफेक्ट था। अब हमें इन मिर्चों को कांच के जार में भरकर रखना है। तो ये हमने जो कांच के जार लिए हैं, इन्हें अच्छे से वॉश करने के बाद धूप में अच्छी तरह से सुखा लिया है। अब इन साफ और सूखे हुए जार में हम मिर्चों को रखेंगे, क्योंकि हमें इस अचार को लंबे टाइम तक स्टोर करके रखना है, इसलिए कंटेनर में बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए, वो साफ और सूखे हुए होने चाहिए। ये हमने दो कांच के जार लिए हैं, इनमें हम इन मिर्चों को रख लेंगे। अब इनमें हम थोड़ा-थोड़ा सरसों का तेल भी डाल देंगे, जो हमने गर्म करके ठंडा किया था। अभी हम अचार में तेल बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, क्योंकि अभी हम इन्हें पाँच से छः दिन तक धूप में रखेंगे, जिसकी वजह से मिर्चें थोड़ी सी मुरझा जाएंगी, यानी नीचे बैठ जाएंगी। अब जार के मुंह पर सूती कपड़ा बांधेंगे। ये देखिए इस तरह से कपड़ा इसलिए बांधा जाता है कि अचार ढका रहेगा और इसमें कोई भी डस्ट या धूल मिट्टी नहीं जा पाएगी। और दूसरी वजह यह है कि मिर्चों में जो मॉइस्चर होता है वो धूप में रखने की वजह से उड़ने लगता है और कपड़ा उस मॉइस्चर को सोख लेता है। इसी वजह से हम कपड़ा अचार के ऊपर बांधते हैं। अब पाँच से छः दिन के बाद ये अचार आप खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी लाल मिर्च के अचार बनाने की बहुत आसान रेसिपी। इस तरह बनाने से ये अचार बहुत ही टेस्टी और चटपटा बनकर तैयार होता है। आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।